So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे NHPC लिमिटेड के साथ। NHPC लिमिटेड की अगर हम बात करें, स्टॉक ने लास्ट ट्रेडिंग सीजन अच्छे रिटर्न्स दिए थे, 99.10 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग रही, एक रुपये दस पैसे शेयर बढ़ा। वही अगर देखिए स्टॉक में आने वाले टाइम में कई फर्म्स का ऐसा मानना है कि आप पॉजिटिव रह सकते हो। यहाँ पर अगर देखें कंपनी ने एक एमओयू साइन किया है जिस वजह से इसका जो मार्केट कैप है वन लाख करोड़ के अराउंड चलेगा। एक नॉर्वेजियन कंपनी है नॉर्वे की, उसके साथ इन्होंने एक एमओयू साइन किया है, कल के वीडियो में मैंने बताया था। और वही अगर देखिए आनंद राठी जो है इस पर टोटली बुलिश है, बुलिश है, इनकी ओर से बड़े टारगेट्स दिए गए हैं। एक सौ बीस रुपये का टारगेट भी यहाँ पर मिला है। मार्केट एक्सपर्ट विजय चोपड़ा जो है इनकी ओर से एक सौ बीस रुपये का टारगेट भी NHPC में दिया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं यहाँ पर नॉर्वे की कंपनी के साथ डील, जो बड़े-बड़े फर्म्स हैं उनकी ओर से पॉजिटिव टारगेट्स दिए जा रहे हैं, तो इन सब चीज़ों का एक पॉजिटिव इफेक्ट स्टॉक के ऊपर पड़ेगा। और ख़ास बात अगर हम देखें तो यहाँ पर ये पॉजिटिव न्यूज़ तो आ रही है, बड़े-बड़े टारगेट्स तो यहाँ पर मिल रहा है, बट जो रिजल्ट है उसका भी इफेक्ट इसके ऊपर रहेगा। जो रिजल्ट्स के साथ साथ जो स्टॉक में यहाँ पे डिविडेंड मिलने वाला है उसका भी इफेक्ट यहाँ पर रहेगा। पिछले क्वार्टर की बात करें, पिछले क्वार्टर में भी डिविडेंड की न्यूज़ के पहले पहले स्टॉक ने काफ़ी अच्छी रैली बताई थी, काफ़ी अच्छे शेयर में हाइज लगे थे। और अभी की भी अगर हम बात करें तो 17 मई जो है, 17 मई 2024 इसके लिए काफ़ी हद तक इम्पॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि सत्रह मई 2024 की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर इसके ऑडिटेड रिजल्ट्स अनाउंस हो गए, प्लस फाइनल डिविडेंड अनाउंस होगा। और यहाँ पर अगर वॉल्यूम की बात करें, वॉल्यूम भी तगड़ा है, यहाँ पर आप देख सकते हो हाई वॉल्यूम के साथ लास्ट ट्रेडिंग सीजन बाइंग हुई है। प्लस कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े अगर देखें तो हंड्रेड परसेंट बाय के हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं एक पॉजिटिव इफेक्ट डालती है किसी भी शेयर के ऊपर। अब बारी आती है हमारे नेक्स्ट स्टॉक की, तो SJVN लिमिटेड की अगर हम बात करें तो SJVN लिमिटेड में लास्ट ट्रेडिंग सीजन भले ही हमें यहाँ पर रिटर्न जो है नेगेटिव नज़र आया हो, बट मॉर्निंग में थोड़ा बहुत बढ़ा था। मॉर्निंग में अगर देखें इसने अच्छे हाइज लगाए थे, उसके बाद स्टॉक जो है थोड़ा बहुत गिरावट नज़र आई इसमें, और पिछले पाँच दिनों में भी अच्छे रिटर्न्स इसने दिए हैं। यहाँ पर अगर देखें एक काफ़ी अच्छी डील हुई है, Tata power renewable energy sign pact with SJVN for four sixty megawatt clean energy project. तो यहाँ पर अगर देखें 460 मेगावाट का एक क्लीन एनर्जी प्रोजेक्ट है, उसके लिए इनकी ओर से यहाँ पर एक पैक्ट साइन हुआ है।
क्लीन एनर्जी के लिए, तो एक बड़ी चीज़ है। To plant to expected general nearly three thousand million units. तो यहाँ पर अगर देखें three thousand million units generate करेगी ये पावर का। और वही अगर देखें बाईस सौ दो हज़ार दो सौ million K G C O two emission यहाँ पर जनरेट होगा। तो एक काफ़ी बड़ी चीज़ है टाटा पावर और जो SJVN के बाद एक पैक्ट साइन हुआ है, तो इसका भी एक पॉजिटिव इफेक्ट पड़ सकता है SJVN लिमिटेड के ऊपर। तो SJVN भी अगर देखें तो कल के दिन यानी मंडे के दिन काफ़ी हद तक फोकस में रहने वाला है गाइस, तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक का नाम है NTPC लिमिटेड। तो NTPC लिमिटेड अगर देखें मॉर्निंग में काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए इसने, आठ रुपये पचहत्तर पैसे ये बढ़ा, तीन सौ चौंसठ रुपये के अराउंड तक की क्लोजिंग रही और पाँच रुपये के अराउंड ये शेयर गिरा भी। और साथ ही अगर बात करें NTPC की तो एक न्यूज़ इसमें आ रही है, देखना होगा इस न्यूज़ का कल क्या इफेक्ट पड़ता है। तो CBI ने अगर देखिए तो अरेस्ट वारंट यहाँ पर निकाला है NTPC के खिलाफ। तो CBI अगर देखें, CBI अरेस्ट वारंट नहीं निकाला, सीधा इन्होंने अरेस्ट किया है आठ लाख की ब्राइबरी के लिए, यानी आठ लाख की चोरी के लिए मैनेजर को यहाँ पर इनकी ओर से अरेस्ट किया गया है। तो एक बड़ी न्यूज़ आ रही है। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें according to a CBI spokesperson the advertisement company had installed booths in the Andaman and Nicobar Island and Pondicherry in January February on behalf NTPC for which had submitted an invoice forty lakh. तो फोर्टी लाख का एक इनवॉइस था, उसमें से आठ लाख की बराबरी का यहाँ पर एक चोरी के लिए आया है और मैनेजर के इनकी ओर से अरेस्ट किया गया। तो एक बुरी खबर है। अब बारी आती है IREDA की भी। तो IREDA में भी एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आ रही है, तो वो न्यूज़ को भी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। तो न्यूज़ क्या है एक्चुअल में अगर देखें तो यहाँ पर आगे देखें, बट उससे पहले यहाँ पर क्लोजिंग कहाँ पे दी स्टॉक ने, तो one seventy nine point sixty five rupees के अराउंड तक स्टॉक में अगर देखें हमें क्लोजिंग मिलती है। एक रुपये पचहत्तर पैसे अगर देखें गिरावट रही। और न्यूज़ क्या है वो अगर देखा जाए, IREDA aims to play a pivotal pivotal role in achieving 500 gigawatt RE capacity. तो यहाँ पर अगर देखें जो CMD है, CMD की ओर से कुछ पॉइंट्स जो है कहे गए हैं। CMD का कहना है कि यहाँ पर IREDA जो है आने वाले टाइम में आ, बिल्कुल लगभग ये पहुँचना चाहते हैं 500 गीगावाट की कैपेसिटी तक। आ, तो CMD का एक बड़ा ऐलान है और 2030 तक अगर देखें तो ये बिल्कुल पहुंच जाएंगे। 2030 तक इनका टारगेट है कि ये 500 गीगावाट तक पहुंचने की पूरी कोशिश करें। तो एक काफ़ी बड़ी पॉजिटिव चीज़ यहाँ पर नज़र आ रही है। तो ओवरऑल जो ये सारी चीज़ें आ रही है, जो न्यूज़ है बड़ी, तो इसका एक तगड़ा इफेक्ट पड़ने वाला है इन स्टॉक्स के ऊपर। तो चारों के चारों ही जो आर ई सेक्टर्स है, जो रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर्स है, ये शेयर आते हैं, उनमें चारों ही स्टॉक में बड़ी न्यूज़ है। प्लस यहाँ पर अगर बात करें निफ्टी एनर्जी की, तो निफ्टी एनर्जी किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, निफ्टी एनर्जी किस तरीके से यहाँ पर आगे बढ़ रहा है, तो वो भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तो हम देख लेते हैं निफ्टी एनर्जी को भी।
तो यहाँ पर आप देखोगे निफ्टी एनर्जी के ऊपर हम आ जाएंगे। तो निफ्टी एनर्जी को 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर देखें तो निफ्टी एनर्जी टोटली पॉजिटिव नज़र आ रहा है। यहाँ पर निफ्टी एनर्जी में ब्रेकआउट हमें देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल ब्रेकआउट यहाँ पर मिल रहा है इस पर्टिकुलर रेड लाइन का, और इस रेड लाइन के ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में एक अच्छी यहाँ पर निफ्टी एनर्जी में ग्रोथ आएगी और इसके इससे जो रिलेटेड शेयर है NTPC, NHPC, तो इन शेयर्स में भी एक बढ़त आने वाली है। और प्लस यहाँ पर अगर देखें वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ तो एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट जो है यहाँ पर ये शो कर रहा है। तो यहाँ पे अगर देखिए इन पर्टिकुलर पॉइंट से गिरा भी, प्लस ब्रेकआउट के बाद ऊपर गया और सस्टेन करके ऊपर जा रहा है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो ये इसका भी इफेक्ट पड़ेगा स्टॉक के, इन स्टॉक्स के ऊपर। तो देखते हैं कल क्या होगा। I hope video आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी, बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर चेकआउट।